अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel. This is Hina Asif. उम्मीद करती हूँ सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। Another beautiful eye makeup look, brown smokey eye makeup, बहुत ही ईजी वे के साथ आज की वीडियो में मैंने आप लोगों को करना सिखाया है। I hope आज की वीडियो आप लोगों को बहुत पसंद आएगी। वीडियो को एंड तक देखना है, बिल्कुल स्किप नहीं करना। चैनल पे न्यू है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को भी लाइक कर दीजिए और शेयर तो करना ही करना है। तो चले देखते हैं कि ये लुक मैंने जो इतना खूबसूरत सा है और बहुत ही ईजी मेथड के साथ करना सिखाया है, किस तरीके से अचीव किया है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सीखते हैं ये ब्यूटीफुल सा eye makeup look. Comment box में ज़रूर बताएगा कि ये लुक आप लोगों को कैसा लगा। फेस को अच्छे से मैंने वॉश कर लिया है। फेस वॉश के साथ समर का वेदर है तो बहुत ज़्यादा स्वेटिंग होती है, तो थोड़ा सा ठंडा पानी लेके मैंने उसके साथ अपने फेस को अच्छे से वॉश कर लिया है। इसके बाद मैं अपने आईब्रोज़ को शेप दूंगी। शेप देने के लिए मैंने ब्राउन कलर का आई पॉमेड यूज़ किया है। आप लोग ब्राउन आई शेड भी यूज़ कर सकते हैं। और इसके बाद स्पूली की मदद से अच्छे से ब्लेंड कर लिया है। ब्लेंड करने के बाद यहाँ पर मैं कंसीलर की हेल्प से अपनी आईब्रोज़ को नीट कर रही हूँ और पूरी आई के ऊपर मैंने अच्छे से ब्लेंड कर ली है अपनी आई बेस। ब्लेंडिंग ब्रश मैंने shadez of beauty का यूज़ किया है। और इसके बाद किसी भी कॉम्पैक्ट के साथ अब अपनी आई बेस सेट कर लें। आज का जो मैंने makeup करा है वो मैंने glamour face की पैलेट यूज़ की है उसके अंदर, और लाइट ब्राउन कलर का मैंने आई शेडो अप्लाई किया है as a transition. Blending brush की हेल्प से बिल्कुल लाइट सा मैंने एक ब्राउन कलर का आई शेडो लगाया है अपने क्रीज लाइन के ऊपर। बहुत ज़्यादा डार्क नहीं किया है। बाज़ लड़कियां क्या मिस्टेक करती हैं, बहुत ही ज़्यादा भर भर के लगा लेती हैं तो वो बहुत ही बुरा लगता है। Eye makeup आपका जितना स्मूथ होगा, जितना ब्लेंडेड होगा, उतना ही खूबसूरत लगेगा। यहाँ पे मैंने बिल्कुल लाइट सा लगा लिया है। अब आउटर कॉर्नर पे मैं ब्लैक कलर लगा रही हूँ, ब्लैक आई शेडो। टेप मैंने लगाया है इसलिए कि आपका कलर फैले या कुछ भी हो तो बिल्कुल भी डरने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि टेप जो है वो लगा हुआ होता है तो हमारा आउटर बहुत खूबसूरत बनता है। और यहाँ पे मैंने ब्लैक को अच्छे से ब्राउन के साथ ब्लेंड कर लिया है। और इसके बाद मैं half cut crease कर रही हूँ अपनी आईलिड को कंसीलर की हेल्प से, और फ्लैट ब्रश यूज़ किया है। Cut crease cut crease के लिए हमेशा फ्लैट ब्रश यूज़ किया करें। और अच्छे से इसके जो एजेस हैं एंड के वो मैं इसको ब्लेंड कर लूँगी ब्लैक के साथ। cut crease की बहुत सारी वीडियोस मैं अपने चैनल पर डाल चुकी हूँ। I hope आप लोगों को समझ आ गया होगा। और मैं कुछ वीडियोस के लिंक भी I card पे ऊपर दे दूँगी, तो ज़रूर आप लोग वॉच कीजिएगा। इसके बाद ब्राउन कलर का शिमर आई शेडो मैं अप्लाई कर रही हूँ अपनी आईलिड के ऊपर। शिमर आई शेडो या तो फिंगर की हेल्प से बहुत अच्छे लगते हैं या फिर फ्लैट ब्रश के साथ बहुत अच्छे से इसकी ब्लेंडिंग हो जाती है। यहाँ पे मैंने फ्लैट ब्रश के साथ इसको ब्लेंड कर लिया है हाफ आईलिड के ऊपर। और जो मेरे आउटर पर ब्लैक आई शेडो लगा था इसको मैं थोड़ा सा डार्क करूँगी।
डार्क करने के साथ साथ इसको थोड़ा सा मैं इनर साइड पे भी लेकर आऊँगी। यहाँ पे मैंने ब्रश चेंज कर लिया है क्योंकि मुझे इनर साइड पे लेकर आना था, तो मैंने ब्रश का जो साइज़ है, जो इसकी शेप है, वो मैंने उसी के हिसाब से फिर मैंने ब्रश को अपने चेंज कर लिया है। अब जो मेरे इनर साइड का एरिया है वहाँ पर भी मैं शिमर शेड यूज़ कर रही हूँ। वाइट कलर का शिमर आई शेडो अप्लाई कर रही हूँ। शिमर आई शेडो आप किसी भी पैलेट से ले सकते हैं। यहाँ पे जो ज़रूरी नहीं जो कलर मैंने अप्लाई किया है आप लोग इसी कलर के साथ eye makeup करें। आप लोग अपनी मर्ज़ी के कलर भी चॉइस कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे दोनों शिमर आई शेडो लगाया है, मैट शेड मैंने यूज़ नहीं किया है। glamour face के पैलेट से मैंने लिए हैं आई शेडो, आप लोग किसी भी पैलेट से ले सकते हैं। ब्रो बोन को, टीयर डक्ट को हाईलाइट कर दिया है मैंने लाइट ब्राउन, ब्राउन नहीं गोल्डन कलर के आई शेडो के साथ। लोअर लैश लाइन का makeup कर रही हूँ। छोटा सा बारीक सा ब्रश लिया है और लोअर लैश लाइन के नीचे नीचे मैं थोड़ा सा ब्लैक अप्लाई करूँगी और उसके साथ ही मैं ब्राउन लगाऊंगी। यहाँ पे दोनों की मैं अच्छे से ब्लेंडिंग कर लूँगी, लेकिन ये थोड़ा सा हल्का हल्का सा लग रहा था मुझे, थोड़ा सा डार्कर नीचे का एरिया देना था, तो वो मैं अभी जो लाइनर अप्लाई कर रही हूँ ना, क्राइलॉन का मैंने यहाँ पे लाइनर यूज़ किया है, वही लाइनर मैं नीचे अपने लोअर लैश लाइन के ऊपर लगा लूँगी, उसको अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। तो देखें अब कितना खूबसूरत सा लुक आ गया है, है ना। तो ये थोड़ी सी चेंजिंग होती है, आप लोग अपने माइंड के साथ भी किया करें, खेला करें, जिस तरीके से हम कलर्स के साथ खेलते हैं इसी तरीके से अपने माइंड के साथ खेला करें, अपने makeup को खूबसूरत से खूबसूरत तरीन बनाया करें। यहाँ पर मैंने लाइनर लगा लिया है, मस्कारा लगा लिया है, ब्लश ऑन भी लगा लिया है और हाइलाइटर भी लगा लिया है। तो यहाँ पर आई लैशेज़ भी अप्लाई हो गई है और मेरा makeup भी हो गया है कंप्लीट। देखा कितना इजी सा सिंपल सा छोटा सा वीडियो, बहुत ही खूबसूरत makeup, बहुत ही सिंपल वे के साथ। आई होप आप लोगों को ज़रूर समझ में आया होगा और पसंद भी आया होगा। तो मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि मेरी आज की वीडियो, आज का makeup लुक आप लोगों को कैसा लगा। मुझे इंस्टाग्राम पे भी आप लोग फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे मैं अपनी शॉर्ट ट्यूटोरियल अपलोड करती रहती हूँ। मुझे टिकटॉक पे भी आप लोग फॉलो कर सकते हैं, तमाम लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पे दे दूँगी। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़ एंड बाय बाय।